पहला क्वेश्चन, कैरेबियन सागर में स्थित द्वीपों को क्या कहा जाता है? पश्चिमी द्वीप समूह, पूर्वी द्वीप समूह, उत्तरी द्वीप समूह या फिर दक्षिणी द्वीप समूह? तो इसका आंसर है पश्चिमी द्वीप समूह। इसका आंसर है पश्चिमी द्वीप समूह। अगला क्वेश्चन है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में कितने स्थलरुद्ध देश हैं? स्थलरुद्ध वो देश होते हैं जो किसी सागर या महासागर से नहीं है। मान लीजिए ये कोई देश है, अगर ये किसी सागर से या किसी महासागर से अपनी सीमा साझा नहीं करता तो क्या होता है? स्थलरुद्ध देश होता है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में, जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है उसमें कितने स्थलरुद्ध देश हैं? तो इसका सही जवाब है उपयुक्त में से कोई नहीं, कि उत्तरी अमेरिका में कोई भी ऐसा देश नहीं है जो स्थलरुद्ध देश है। अगला क्वेश्चन, कितने डिग्री अक्षांश को कनाडा और यूएसए ने अपनी सीमा मान ली है? ठीक है, कौन सा ऐसा अक्षांश है जिसको कनाडा और यूएसए के द्वारा सीमा निर्धारण करता है, जो कनाडा को यूएसए का? 48 डिग्री उत्तरी अक्षांश, 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश, 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश या फिर 51 डिग्री उत्तरी अक्षांश। तो इसका सही जवाब है 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश। ये हमारा कनाडा देश है और ये हमारा अमेरिका है। ठीक है, तो इन दोनों के बीच की सीमा कौन बना रहा है? तो 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश। अगला क्वेश्चन, यूएसए के किस राज्य को ब्लू ग्रास स्टेट कहा जाता है? पहला कैलिफोर्निया को, या टेक्सास को, केंटुकी को या मियामी को? तो इसका आंसर है केंटुकी को। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसको सिटी ऑफ गोल्डन गेट कहा जाता है? सिटी ऑफ गोल्डन गेट किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए न्यूयॉर्क को, ऑप्शन बी वाशिंगटन डीसी को, लॉस एंजलिस को या फिर सैन फ्रांसिस्को को। इसका सही जवाब है सैन फ्रांसिस्को को। सैन फ्रांसिस्को को। ये अमेरिका का देश है, अमेरिका का राज्य है। ठीक है, अमेरिका जो है फाइव स्टेट पचास राज्यों से मिलकर बना हुआ है। ठीक है, उसी में से एक है सैन फ्रांसिस्को, जिसे क्या बोला जाता है? सिटी ऑफ गोल्डन गेट बोला जाता है। अगला क्वेश्चन, किस खाड़ी में विश्व के सबसे ऊंचे ज्वार आते हैं? ऑप्शन चेसापीक की खाड़ी में, गिजली की खाड़ी में, फंडी की खाड़ी में या फिर हडसन की खाड़ी में। इसका सही जवाब है फंडी की खाड़ी में। फंडी की खाड़ी उत्तरी अमेरिका के, जो उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट है, इसके पूर्वी साइड में अंटार्कटिक आर्कटिक महासागर के पश्चिमी तट पर स्थित है फंडी की खाड़ी। यहाँ पे क्या होता है कि विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार आता है और ज्वार बेसिकली सूर्य और चंद्रमा के आकर्षण गल आकर्षण बल के कारण आता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन विश्व के सबसे बड़ी मक्का की मंडी है? Option Kentucky, Sao Paulo, Saint Louis, Winnipeg.
तो इसका सही जवाब है सेंट लुइस। सेंट लुइस, ये सेंट लुइस उत्तरी अमेरिका में है। यहाँ पे क्या है कि विश्व की सबसे बड़ी मक्का मंडी लगती है, ठीक है। मक्का का उत्पादन भी यहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है और यहाँ पे क्या होता है, मंडी लगती है। अगला क्वेश्चन, रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ऑप्शन माउंट मैकिन्ले, अगला option Mount Hekla, Mount Saint Helen या माउंट एल्बर्ट। क्वेश्चन क्या है, रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो इसका जवाब है माउंट एल्बर्ट। ये हमारा उत्तरी अमेरिका है, इसके पश्चिमी किनारे पर ये रॉकी पर्वत का विस्तार है और इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? एल्बर्ट है। अगला क्वेश्चन, कौन सी नदी विश्व के सबसे बड़े नदी तंत्र का निर्माण करती है? नदी तंत्र का मतलब कि उसके बहुत सारी सहायक नदियां हैं, ठीक है, ये नदी तंत्र बोला जाता है। कौन सी नदी है जो विश्व में सबसे ज़्यादा तंत्र, नदी तंत्र का निर्माण करती है? ऑप्शन में मिसिसिपी, कोलोराडो, मैकेंजी या मिसौरी। तो इसका सही जवाब है मिसिसिपी। उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट की प्रमुख नदी मिसिसिपी, जो अमेरिका देश में बहती है। अगला क्वेश्चन, कौन सी नदी अपने पक्षी के पंजे के आकार का डेल्टा बनाती है? Option A Missouri, option B Colorado, option C Mackenzie, option D Mississippi. Delta सागर में मिलने से पहले नदियां ये आकार का डेल्टा बनाती है, इसी को क्या बोला जाता है? पक्षी के पंजे के आकार का डेल्टा। तो इसका सही जवाब है मिसिसिपी। इसका सही जवाब है मिसिसिपी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन कनाडा की सबसे बड़ी नदी है? उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट का एक देश कनाडा, इसकी सबसे बड़ी नदी कौन सी है? Option Missouri, B Colorado, C Mackenzie, D Mississippi. तो इसका सही जवाब है मैकेंजी। इसका सही जवाब है मैकेंजी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम ओंटारियो झील से होती है? Option Missouri, Saint Lawrence, Mackenzie या रियो ग्रांडे। इसका सही जवाब है सेंट लॉरेंस। सेंट लॉरेंस का उद्गम कहाँ से होता है? ओंटारियो झील से होता है। निम्नलिखित किन झीलों के मध्य विश्व का सबसे प्रसिद्ध निग्रा जलप्रपात स्थित है? ये उत्तरी अमेरिका की झीलें हैं। तो यहाँ पे किस झील में निग्रा जलप्रपात स्थित है? पहला ऑप्शन सुपीरियर व मिशिगन के बीच में, मिशिगन व ह्यूरोन के बीच में, इरी या ओंटारियो के बीच में, ह्यूरोज व इरी के बीच में। तो इसका सही जवाब है इरी और ओंटारियो के बीच में।
अगला क्वेश्चन, ग्रेट लेक्स के अंतर्गत शामिल झीलों का पूर्व से पश्चिम का क्रम होता है। देखिए ग्रेट लेक क्या है कि ये कनाडा और अमेरिका दोनों के सीमा पे नदी वो झीलें हैं, ठीक है। तो ये पांच झीलें हैं जो ग्रेट लेक में आती हैं। तो इसका कहा गया है कि पश्चिम से पूरब से पश्चिम क्रम कौन सा है? पहले ओंटारियो पूरब में है, ईरी, ह्यूरान, मिशिगन, सुपीरियर, या फिर Huron, Erie, Ontario, Michigan, Superior, या Superior, Erie, Huron, Michigan, Ontario, या Ontario, Michigan, Huron, Erie, Superior. तो इसका सही जवाब है पूरब में ओंटारियो है, फिर ईरी है, फिर ह्यूरान है, फिर मिशिगन है, फिर सुपीरियर है। अर्थात सबसे पश्चिम में कौन सा है? सुपीरियर है। इसके बाद कौन सा है? तो मिशिगन है, मिशिगन। इसके बाद कौन सा है? तो ह्यूरान है। इसके बाद कौन सा है? तो ईरी है। और इसके बाद सबसे पूर्वी कौन सा है? तो ओंटारियो है। सबसे पूर्वी कौन सा है? ओंटारियो है। अगला क्वेश्चन, ग्रेट ब्रिटेन पठार किस देश में अवस्थित है? ग्रेट ब्रिटेन पठार किस देश में अवस्थित है? ऑप्शन यूएई में, यूएई में, यूएसए में, कनाडा में, मैक्सिको में, अर्जेंटीना में। इसका सही जवाब है यूएसए में। अगला क्वेश्चन, फॉकलैंड द्वीप समूह पर किसका राजनीतिक अधिकार है? जो फॉकलैंड द्वीप समूह है इस पर किसका राजनीतिक अधिकार है? इटली का, यूएसए का, यूके का या रूस का? तो इसका सही जवाब है यूके का, यूके का। अगला क्वेश्चन, कौन विश्व का एकमात्र देश है जहां से विषुवत एवं मकर रेखा दोनों गुजरती है? कौन सा देश विश्व का एकमात्र देश है जहां से विषुवत रेखा जो जीरो डिग्री, जीरो डिग्री अक्षांश होती है और मकर रेखा जो साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश होती है, दक्षिणी अक्षांश, ये दोनों रेखाएं किस देश से गुजरती हैं? Option A Brazil, option B Argentina, option C Chile, option D Uruguay. तो इसका सही जवाब है ब्राजील। कौन दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का स्थलबद्ध देश है? दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप का स्थलबद्ध देश कौन सा है? बोलिविया, पराग्वे, उपयुक्त दोनों या उरुग्वे। तो इसका सही जवाब है उपयुक्त दोनों, मतलब बोलिविया और पराग्वे ये दोनों क्या है? स्थलबद्ध देश हैं जो किसी तटीय सीमा से अपनी सीमा साझा नहीं करते हैं। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के किस देश में फियोर्ड तट के उदाहरण देखने को मिलते हैं? इसका सही जवाब है चिली। चिली के तट पे फियोर्ड तट का उदाहरण देखने को मिलता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप को अंटार्कटिका से अलग करता है? पनामा नहर, डेक्कन पैसेज, बेरिंग जलसंधि या उपयुक्त सभी। तो इसका सही जवाब है डेक्कन पैसेज।
अगला क्वेश्चन, पेटागोनिया का मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? पेटागोनिया का मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? Option A Asia, option B Africa, option C Europe, option D दक्षिण अमेरिका। तो इसका सही जवाब है दक्षिणी अमेरिका। अगला क्वेश्चन, कौन विश्व के सबसे ऊंचा जलप्रपात है? विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? ऑप्शन ए कुकेनाग जलप्रपात, एंजल जलप्रपात या एसोमाइट जलप्रपात, या अगला ऑप्शन है जोग जलप्रपात। तो विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? एंजल जलप्रपात, जो साउथ अमेरिका में है। अगला क्वेश्चन, किस पर्वत श्रृंखला पर विश्व के सर्वाधिक ज्वालामुखी पाए जाते हैं? कौन सा पर्वत श्रृंखला है जिसपे विश्व का सर्वाधिक ज्वालामुखी पाए जाते हैं? यूराल पर्वत, रॉकी पर्वत, हिमालय पर्वत या एंडीज पर्वत? तो इसका सही ऑप्शन है हिमालय पर्वत। सॉरी, इसका सही ऑप्शन है एंडीज पर्वत, साउथ अमेरिका का एंडीज पर्वत। अगला क्वेश्चन, किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र दुनिया में सबसे बड़ा है? तो इसका ऑप्शन नील नदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी या अमेजन नदी। तो इसका सही जवाब है अमेजन नदी, जो साउथ अमेरिका की नदी है। इसी के सहारे किनारे पे अमेजन जंगल बचा बसा हुआ है। ठीक है, इसे ऑक्सीजन विश्व में पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन प्रदान करता है अमेजन जंगल। ये ब्राज़ील देश में है। कोलोराडो नदी किस देश में प्रवाहित होती है? कोलोराडो नदी ऑप्शन ए ब्राज़ील में, ऑप्शन बी अर्जेंटीना या चिली या उरुग्वे में। तो इसका सही जवाब है अर्जेंटीना में।
आज के लिए इतना ही, बाकी अगली क्लास में और भी अच्छे क्वेश्चन के साथ आएंगे। आज के लिए धन्यवाद।